जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, जब जब युग दृष्टा भगत सिंह की कहानी कही जाएगी, तब तब निस्वार्थ बलिदानी भगवतीचरण वोहरा और उनकी पूजनीय पत्नी दुर्गा भाभी की याद जरूर आएगी। भगत सिंह तो क्रांति के ऐसे शिखर पुरुष थे जो हजार वर्षों में एक बार जन्म लेते हैं, पर भगवतीचरण वोहरा और दुर्गा भाभी तो शायद हजार वर्षों में भी दोबारा पैदा होने मुश्किल हैं। और मैं ही नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद शायद आप भी यही कहेंगे। भगवतीचरण खूब पढ़े लिखे विद्वान क्रांतिकारी थे, शादीशुदा थे, दुर्गावती जैसी गुणवंती पत्नी थी और प्यारा सा नन्हा सा पुत्र था शची। घर में धन की और समाज में मान सम्मान की भी कोई कमी नहीं थी, पर चल पड़े थे वतन के लिए मिटने की राह पर। कंवारों के लिए शायद वो राह फिर भी कुछ आसान रही होगी, लेकिन बाल बच्चे वाले भगवतीचरण के लिए मोह के उन बंधनों को काट कर सिर पर कफन बांध लेना आसान नहीं था। और वे तो इससे भी बहुत आगे चले गए थे। उनके अपने ही कुछ साथियों ने उन्हें अंग्रेजों का एजेंट होने तक का कलंक लगाना चाहा और उनकी पत्नी दुर्गावती, जिन्हें हम दुर्गा भाभी के नाम से जानते हैं, उनके चरित्र पर भी कीचड़ उछालने का घिनौना पाप कुछ लोगों ने किया। इतना सब सहने के बाद भी भगवतीचरण और दुर्गा भाभी ने इस देश के लिए जो किया था दोस्तों, उसकी मिसाल मुझे तो दूसरी मिली नहीं। यदि आपको याद हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा हमें। 17 दिसंबर 1928 को भगत सिंह और rajguru ने लाहौर में पुलिस हेडक्वार्टर्स के सामने दिन दहाड़े assistant superintendent police JP Saunders का वध किया था। पुलिस चप्पे चप्पे पर भगत सिंह को ढूंढ रही थी। उन्हें लाहौर से सुरक्षित बाहर निकालना बेहद मुश्किल काम था। sukhdev ने योजना बनाई कि दुर्गा भाभी अपने 3 साल के लाडले बेटे शची को लेकर भगत सिंह की पत्नी के रूप में लाहौर से निकलें। शायद पुलिस को संदेह नहीं होगा, क्योंकि क्रांतिकारियों के दल में उन दिनों महिलाओं के शामिल होने की संभावना बहुत कम थी। पर जो भी हो, जान को पूरा खतरा था। भेद खुल जाने पर दनादन गोलियां बरसती। ऐसे में ना वे स्वयं बच पाती और ना उनका इकलौता पुत्र। और इसके साथ ही समाज में जो बदनामी होती वो तो और भी पीड़ादायक थी।
और उस समय घर में उनके पति भी नहीं थे, उनसे ही सलाह कर लेती, वो भी नहीं थे। भगवतीचरण वोहरा उन दिनों कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लेने के लिए कलकत्ता गए हुए थे। पर दुर्गा भाभी खुशी खुशी इसके लिए तैयार हो गई और भगत सिंह का सुरक्षा कवच बनकर रेलगाड़ी से उन्हें लाहौर से बाहर ले गई। पन्ना धाय की कहानी सुनते थे दोस्तों, जिसने मेवाड़ के राजकुमार उदय सिंह को बचाने के लिए अपने पुत्र की बलि दी थी। पन्ना धाय पूज्य हैं। झांसी की रानी वीरांगना लक्ष्मीबाई भी अपनी झांसी के लिए कट मरी थी। पर दुर्गा भाभी की कहानी ध्यान से सुनिए और बताइए कि क्या उनकी कुर्बानी का कोई सानी है। कानपुर पहुँचने के बाद पति को तार भेजा कि भैया के साथ आ रही हूँ। कलकत्ता में भगवतीचरण तार को पाकर हैरान थे कि किस भैया के साथ आ रही हैं। कलकत्ता रेलवे स्टेशन पर जब लेने पहुँचे भगवतीचरण तो पत्नी के साथ भगत सिंह को देखा, खुशी का ठिकाना ना रहा। भगवतीचरण ने कहा, आज तुमने मेरी पत्नी होना सार्थक कर दिया। लेकिन भाभी के इस त्याग का पुरस्कार उन्हें क्या मिला? अपने ही कुछ लोगों ने उनके चरित्र पर उंगली उठाई। भगत सिंह वीरों के वीर थे, अत्यंत सुंदर, लंबे चौड़े बांके नौजवान थे, प्रखर वक्ता थे, उच्च कोटि के विद्वान थे, हंसमुख स्वभाव था, निडर थे, साहसी थे, ऊँचा चरित्र था। यानी कोई भी महिला किसी पुरुष में जिन गुणों को खोजती होगी वो सब कूट कूट कर भरे थे। तो स्वाभाविक है कि उनकी ओर किसी लड़की का आकर्षित हो जाना। पर दुर्गा भाभी के तो वे भाई थे, प्यारे देवर थे। दुर्गा भाभी के आराध्य केवल भगवतीचरण थे। पर लोगों की ज़ुबान को कैसे रोकें? बात भगवतीचरण तक भी पहुँच रही थी। और ये समाज, यहाँ तो प्रभु श्री राम ने भी इस समाज के आगे विवश होकर माँ सीता की अग्नि परीक्षा ले ली थी। एक धोबी की बातों से आहत होकर उन्हें घर से निकाल दिया था। पर धन्य है भगवतीचरण दोस्तों, जब उनसे किसी ने यह बात कही तो बोले, यदि विश्वास ही करना है तो गैरों की बातों की बजाय क्यों ना अपनी पत्नी पर करूँ जो मेरी है। मुझे मेरी दुर्गा के बारे में किसी और की सलाह नहीं चाहिए। समय बीत रहा था। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को सेंट्रल असेंबली में बम फेंककर भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त गिरफ़्तार हो गए।
जब वे लाहौर सेंट्रल जेल में बंद थे तो उन्हें छुड़ाने के लिए चंद्रशेखर azad के नेतृत्व में एक योजना बनी। उस योजना को अंजाम देने के लिए बम के परीक्षण की आवश्यकता थी। तब आज ही के दिन, यानी 28 मई को, वर्ष 1930 की सुबह लाहौर में रावी नदी के जंगलों में भगवतीचरण, विश्वनाथ वैशंपायन और sukhdev राज बम परीक्षण के लिए गए। sukhdev राज ने बम देखकर कहा कि इसे टेस्ट करने में खतरा है क्योंकि इसकी पिन ढीली है। तब वैशंपायन ने उसे टेस्ट करने की इच्छा प्रकट की, पर भगवतीचरण ने कहा, मेरे रहते यह खतरा तुम नहीं उठाओगे, मुझे तो वैसे ही अंग्रेजों का एजेंट बताते हैं, तुम में से किसी को कुछ हुआ तो किसी को क्या मुंह दिखाऊंगा। ये कहकर भगवतीचरण ने बम हाथ में लिया, पिन निकाली और फेंकने के लिए हाथ उठा भी नहीं पाए थे कि बम का विनाशकारी विस्फोट उनके हाथ में ही हो गया। धुएं का गुब्बार छा गया। बापू भाई जमीन पर जख्मी पड़े थे। उनका एक हाथ कलाई से उड़ गया था और दूसरे हाथ की उंगलियां कट गई थी। पर सबसे बड़ा घाव तो पेट में लगा था, अंतड़ियां बाहर आ गई थी। रक्त की धाराएं धरती का अभिषेक कर रही थी। अंतहीन शारीरिक वेदना थी, पर उनके चेहरे की मुस्कान अब भी यूं ही कायम थी। मृत्यु की उपेक्षा का यह अदम्य साहस था दोस्तों। शरीर छोड़ने से पूर्व इतना ही संदेश दिया, मेरी मृत्यु भगत सिंह को छुड़ाने की योजना में बाधक ना हो, उस कर्तव्य की पूर्ति से ही मेरी आत्मा को शांति मिलेगी। जब दुर्गा भाभी को यह खबर मिली तो वो वीरांगना खुलकर रो भी ना पाई, ताकि किसी को शक ना हो। और उसके बाद रणभूमि में स्वयं उतर गई, क्योंकि भारत अभी azad नहीं हुआ था। मां भारती की कोख से जन्मे भगवतीचरण वोहरा और दुर्गा भाभी जैसे अनमोल रत्नों को शत शत नमन दोस्तों।